विदुर विचित्र विरी की रानी अंबार लिका की दासी के पुत्र थे तो इसमें बताया जा रहा है कि विदुर कौन थे विदुर जो थे विचित्र विरी की रानी अंबालिका की दासी के पुत्र थे अमबालिका की जो दासी थे उनके पुत्र थे कौन विदूर विदूर धर्म देव के अवतार थे वे धर्म और राजनीती के प्रसिद्ध विद्वान थे धर्म और धर्म क्या होता है राजनीती क्या होता है क्योंकि जब देश चलाना होता है तो क्या होता है राजनीती की जानकारी होनी चाहिए और धर्म की भी जानकारी चाहिए तो ये धर्म और राजनीती के प्रसिद्ध विद्वान थे मतलब बहुत कुछ जानकार थे, उनसे लोग सलाह लिया करते थे, भिस्म ने इनको धृतराष्ट का प्रधान मंत्री बनाया था, और भिस्म क्या किये थे, इनको धृतराष्ट का प्रधान मंत्री बनाया था, बिदूर ने जुआ खेलने की अनुमती न देने के लिए धृतर द्राष्ट से इस प्रकार आख्राः किया तो एक बार क्या हुआ विदूर जुआ नहीं ! चील को नहीं खेलने के लिए द्रितराश्ट से आग्र्णा फी 19 राजन मुझे आपका यह काम ठीक नहीं जचता इस खेल के कारण आपके बेटों में आपस में बायरभाव बरहेगा इसको रोक दीजिए तो बिदूर तो बहुत बरे राजनीती थे धर्म जानते थे तो वे जानते थे कि यह जो खेल खेलेंगे तो क्या होगा आपस में कोई अगर हार जाएंगे तो हारने के बाद क्या होता है मन में दुस्मनी हो जाता है जैसे देखते होंगे एक छोटा सा चीज बचो कि अगर हम लोग एक लुडो ही खेलते हैं तो क्या होता है जब लुडो खेलते हैं तो चार आदमी उसमें बैठते हैं कभी-कभी दो आदमी ही पनप जाती है तो इस बात के लिए विदुर पहले से ही सलाह देना चाह रहे थे किसको धृतराष्ट को कि यह काम ठीक नहीं है और आपके पुत्र यह खेल खेल रहे हैं या अच्छा चीज नहीं है इसको रोकना चाहिए तो धृतराष्ट ने विदुर की सलाह मान कर दुरिय अपने पुत्र शे कहा गंधारी के लाल विदुर बरा बुद्धमान है और हमेशा हमारा भला चाहता है उसका कहा मानने में ही हमारी भलाई है तो धृतराष्ट अपने पुत्र को समझा रहा है कि देखो गंधारी लाल मतलब अपने पुत्र को कह रहा है कि देखो विदुर जो है बहुत ही बुद्धी मान है और हमेशा समका भलाई चाहता है इसलिए हम लोग चाहते हैं कि उनकी बात को मान लो बत्स जुआ खेलने का विचार छोड़ दो बिदुर कहता है कि उससे बहुत विरोध वरहेगा और वह राज के नास का कारण हो जाएगा छोड़ दो इस धृत्रेश्ट कि शलाह दूरियोधन ने ना माने पर धृतराश्ट कि सलाह दुरियोधन बहुत जिद्धी था वह इस बात को माना नहीं और पुत्रमोह के कारण ही धृत्राष्ट ने युधिस्ठिर को जुआ खेलने का ने置टा भेज दिया और क्या हवा पुत्रेश्य लगा हो जाता है आदमी को तो अरोख भी नहीं सका उसके जिद कप को पूझा करने के लिए क्या हुआ पुत्रमोह के कारण ही धितराश्ट ने युधिष्ठिर को बुलाया जुआ खेलने के लिए नहांता दिया मतलब निमंतरन भेजा विदुर ने युधिष्ठिर को भी समझाने का प्रयास किया किन्तु युधिष्ठिर ने बड़े आदर के साथ यह उत्तर दिया कि चाचा जी मैं यह सब मानता हूं पर जब काका धितराष्ट बुलाए तो मैं कैसे इनकार करू अब यहां पर युधिष्ठिर कह रहा है बिदुर को कि क्य करूं मुझे काका काका मतलब धृतराष्ट मुझे इस खेल के लिए बुलाए है तो मैं इनकार कैसे कर सकता हूं युद्ध या खेल के लिए बुलाए जाने पर ना जाना छत्रिय का धर्म तो नहीं है छत्रिय का धर्म ऐसा नहीं है कि अगर कोई युद्ध के लिए बुलाए तो नहीं जाए या धर्म नहीं है तो इसी बात को लेकर इसमें बिदूर के बारे में बताया गया है बच्चों तो बिदूर कैसे थे आपको मालुम है कि बिदूर जो थे बहुत ही धर्म जानने वाले थे राजनीती के प्रसिद बिद्वान थे और उन्होंने जुआ नहीं खेलने का सलाह दिया था तो विदूर के बारे में हम लोग जान गया है अब यहाँ पर नीचे प्रश्ण जो है कुछ आप लोगों को जो कठिन वर्ड है वह दिया गया है और इसके बाद प्रश्ण उत्तर दिये गया है पहला प्रश्ण है विदूर कौन थे तो इसका उत्तर है विदूर विचित्र विरी की रानी अमबाली का के दासी के पुत्र थे दूसरा प्रश्ण विदूर किस छेत्र के विद्वान थे तो इसका उतर है विदुर धर्म सास्त्रव राजनीती के विद्वान थे विदुर नीती उनका प्रसिद ग्रंध है तीसरा धृतराश्ट के यहां विदुर किस पद पर थे उतर विदुर धृतराश्ट के प्रधान मंतरी थे चौथा प्रस्ण धितराष्ट को जुए का निमंदरन देने से रोकने के लिए विदूर ने क्या कहा था? उत्तर जुआ खेलने की अनुमती न देने के लिए विदूर ने धितराष्ट से भूत आगरह पुरवक निवेदन किया था कि राजन मुझे आपका यह काम ठीक नहीं जस्ता इस खेल के कारण आपके बेटों में आपस में बायर भाव मतलब दुष्मनी का भाव बढ़ेगा इसको रोक दीजिए पांचमा प्रस्ण युधिष्ठिर ने विदूर की शलाह को सुनने के बाद विदूर को क्या उत्तर दिया? उत्तर युधिष्ठिर ने आज ध्रितराष्ट के आग्यां का उलंगा नहीं कर सकता और दूसरे युद्ध या खेल की चुनोती को और स्विकार करना छेत्रिय धर्म के बिरुद्ध है